Hello kids, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम मैगी है और आज हम लोग क्या करने वाले हैं, हम हमारी जो तीसरी इकाई है उसको शुरू करने वाले हैं, ठीक है। तो इस इकाई का नाम है हरी भरी धरती। क्या नाम है? हरी भरी धरती। इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमारी धरती है, जो जहाँ हम रहते हैं, वो कैसी है? वो हरी भरी है। मतलब कि आसपास आप देखते होंगे कि बहुत सारे पेड़ हैं, पौधे हैं, है ना। और वो सारे पेड़ पौधे कौन से रंग के होते हैं? हरे रंग के होते हैं। तो इसलिए हमारी जो धरती है बच्चों, वो बहुत हरी भरी है, ठीक है। तो इस तरह ये जो हरी भरी धरती है, इसमें हम लोग आज एक चित्र पढ़ने वाले हैं और उसके ऊपर बातचीत करने वाले हैं, ठीक है। मतलब कि ये एक चित्र है और हमें उसे देखकर हमें ये समझना है कि उसमें क्या चल रहा है, ठीक है। तो चलिए हम पहले वो चित्र देख लेते हैं जो हम आज पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, ये है वो चित्र। क्या आप देख पा रहे हैं कि इस चित्र में आपको कितने सारे रंग दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है वो कौन सा रंग है बच्चों? वो हरा रंग है, क्योंकि इस चित्र में बहुत से पेड़ पौधे हैं, इसलिए ये बहुत हरा दिख रहा है, हरा भरा दिख रहा है। और हमारी जो धरती है वो भी ऐसी ही हरी भरी है, ठीक है। हमारे आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, तो इस वजह से हरी जो धरती है वो कैसी है? हरी भरी है, ठीक है। तो चलिए हम एक एक करके ये पढ़ते हैं कि इस चित्र में हमें क्या दिख रहा है, ठीक है। शुरू करते हैं हम इस बच्ची से। इस बच्ची से हम शुरू करते हैं। आप मुझे बताइए कि ये क्या कर रही है? ये इस पेड़ को गले लगा के खड़ी है, है ना। क्या कर रही है? इसने इस पेड़ को कस के पकड़ रखा है, गले लगा रखा है और इसके हाव भाव से ऐसा लगता है कि ये बहुत खुश है, ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि इसने, इस बच्ची ने इस बड़े से पेड़ को क्यों पकड़ रखा है? इसलिए क्योंकि जो पेड़ होते हैं वो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, ठीक है। पेड़ हमें हवा देते हैं और पेड़ों की वजह से हम खाना खा पाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के लिए पेड़ बहुत ज़रूरी होते हैं, इसलिए इस बच्ची ने इस पेड़ को गले लगा रखा है क्योंकि पेड़ हमारे लिए क्या है किड्स? बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है। समझ आया आपको?
और अब आप इसमें देखिए कि इस बच्ची के ऊपर इस पेड़ में क्या आपको ये पक्षी दिखाई दे रहे हैं? ये अलग-अलग रंग के पंछी हैं जो पेड़ों के आसपास रहते हैं और हमें वो पेड़ों पर बैठे दिखाई देते हैं। ठीक है, तो देखिए ये पक्षी जो है ये सारे पेड़ों के आसपास है। ठीक है, और अलग-अलग रंगों के हैं। अब यहाँ पे हमें टोटल कितने पंछी दिख रहे हैं? यहाँ पे हमें एक, दो, तीन, ठीक है, यहाँ पे तीन पक्षी है। ठीक है, अब आप मुझे ये बताइए, इस पूरे चित्र को ध्यान से देखो और मुझे ये बताओ कि क्या और कोई पक्षी दिख रहा है आपको इस चित्र में? आपको क्या और कोई पक्षी दिख रहा है इस चित्र में? आपको ये रहा वो पक्षी। ठीक है, तो हमें इस चित्र में टोटल कितने पक्षी दिख रहे हैं? चार। ठीक है, तो ये सब आप ये देखिए कि ये सारे पक्षी अलग-अलग रंग के हैं। एक है जो नीला है, एक पक्षी पीला है और ये पक्षी बैंगनी रंग का है और जो ये है ये पक्षी गुलाबी रंग का है। ठीक है, तो इस तरह हमारे आसपास रंग बिरंगे पक्षी रहते हैं और हरे भरे पेड़ रहते हैं। ठीक है, समझ आया यहाँ तक? चलिए और क्या है इस चित्र में? और इस चित्र में आप ये देखिए कि ये जो बच्चा है ये क्या कर रहा है। इसने एक बड़े से पत्ते को पकड़ रखा है। ठीक है, और ये एक किस पे बैठा है? ये एक लकड़ी पे बैठा है। ठीक है, और आप मुझे बताइए कि इस तरह इसने इस पत्ते को क्यों पकड़ रखा है? ये एक पेड़ का पत्ता है और जिस पे वो बैठा है वो भी एक पेड़ की लकड़ी है। ठीक है, तो हो सकता है कि उस पेड़ को काट दिया गया हो और जो लकड़ी बची है वो वहाँ रखी हुई थी और वो बच्चा उस पे बैठ गया और वो बैठकर क्या सोच रहा है कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा पेड़ हुआ करता था जिसे काट दिया गया। समझ रहे हैं ना आप? तो इस तरह ये बच्चा क्या कर रहा है, एक पत्ता पकड़ के बैठा हुआ है। ठीक है, और आप ये देखिए क्या इस ये जो बच्चा है इसने कुछ पहन रखा है अपनी आंखों के ऊपर? आप मुझे बताइए इसकी आंखों के ऊपर क्या लगा हुआ है? इसने एक चश्मा पहन रखा है। ठीक है, और चश्मा क्यों पहनते हैं? चश्मा हम तब पहनते हैं जब हमारी आंखों में हमें देखने में थोड़ी बहुत दिक्कत हो या हमें पास का देखने में दिक्कत हो या दूर की चीज़ें देखने में हमें कुछ परेशानी होती हो। ठीक है, इसलिए इस बच्चे ने चश्मा पहन रखा है क्योंकि इसे हो सकता है पढ़ने में या दूर देखने में उसे परेशानी होती होगी, तो चश्मा पहनने से उसको सब साफ दिखता है, अच्छे से दिखता है। ठीक है, यहाँ तक समझ आया आपको? चलिए इसके बाद और क्या है इस चित्र में? और इस चित्र में पीछे देखिए, क्या आपको ये एक कुत्ता दिख रहा है? ये कुत्ता क्या कर रहा है किड्स? ये ज़मीन में खोद रहा है। हमने पढ़ा था खोदने के बारे में, आपको याद है ना? तो ये कुत्ता अपने पंजों से, उसके जो पंजे हैं हाथ के, उससे वो धरती को खोद रहा है। ठीक है, तो आप देखिए कि ये क्या कर रहा है, ये धरती को, धरती में गड्ढा बना रहा है, उसे खोद रहा है। ठीक है, चलिए ये तो हुआ, आ, हमने इस कुत्ते के बारे में पढ़ा। और इस पेड़ पे आप देखिए ये क्या है, यहाँ पे आपको इस पेड़ की टहनी पे क्या रखा दिख रहा है? आपको चिड़िया के क्या है, अंडे हैं। ठीक है, और वो चिड़िया के अंडे किस चीज़ में रखे हैं? देखो वो एक घोंसले में रखे हैं। क्या आप ये घोंसला देख पा रहे हो? तो ये चिड़िया के तीन अंडे हैं जो घोंसले में रखे हैं और वो बन रहे हैं। उसमें से क्या निकलेगा? उसमें से छोटी-छोटी पक्षी निकलेंगे, है ना? ठीक है किड्स, तो यहाँ तक आपको समझ आया। तो इसके यहाँ इस पूरे चित्र में हमने ये सारी चीज़ें देखी। और आप मुझे ये बताइए कि ये बीच में जो चित्र है ये किस चीज़ का चित्र है? ये एक बड़ा सा पेड़ है और इसमें बहुत बड़े-बड़े से फल लग रहे हैं। ठीक है, पेड़ों के ऊपर क्या लगते हैं बच्चों? फल लगते हैं, फूल लगते हैं। ठीक है, तो इस पेड़ पे बहुत बड़े-बड़े फल लगे हैं। किस तरह के फल दिख रहे हैं आपको? ये आ, किस तरह के? पाइनएप्पल मतलब अनानास की तरह दिख रहे हैं, या फिर हो सकता है कि ये छोटे-छोटे खजूर का पेड़ हो। और क्या हो सकता है ये बताइए? ये कटहल का पेड़ हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों के पेड़, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है वो बड़ी-बड़ी होती हैं, जिस तरह इस बच्चे ने अपने हाथ में पकड़ रखा है। ठीक है, तो ये जो इसमें से इस पेड़ के जो फल है इसको इस बच्चे ने अपने हाथ में पकड़ रखा है। ठीक है, समझ आया आपको? तो इस तरह हमारे आसपास बहुत बड़े-बड़े पेड़ और पौधे और क्या होते हैं, पक्षी होते हैं और जानवर होते हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको इस चित्र में देखने को मिल रही है। ठीक है किड्स, इस चित्र में आपको पीछे बादल भी दिख रहे हैं। ठीक है, और यहाँ पे कुछ पहाड़ भी दिख रहे हैं पीछे की तरफ। तो ये सारी चीज़ें इस चित्र में हमें दिख रही है। आप मुझे बताइए क्या कुछ रह तो नहीं गया इसमें जिसके बारे में हमने बातचीत ना की हो?
ठीक है, तो ये सारी चीज़ हमने इस चित्र में देखी। ओके, क्या आपको आज का वीडियो सही से अच्छे से समझ में आया? ठीक है किड्स, तो आज हमने एक चित्र के बारे में पढ़ा जिसमें हमने देखा कि हमारी धरती कितनी हरी भरी है, उसमें इतने पेड़ लगे हैं, पौधे लगे हैं और इतने सारे रंग बिरंगे जीव जंतु रहते हैं, पशु पक्षी रहते हैं। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों के बारे में आज हमने पढ़ा। आपको समझ आया अच्छे से? आई होप आपको सब समझ आया होगा। अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे और अच्छी अच्छी चीज़ों के साथ। ठीक है किड्स, तब तक के लिए thank you kids, bye bye.